Hello friends, welcome you all in Jarvis campus. आज हम बात करने वाले एक नए चैप्टर के बारे में जिसका नेम है direct and inverse proportion. आप बोलोगे direct एंड इनडायरेक्ट या फिर ये जो इनवर्स है वो क्या है, पर अगर मैं बोलूँ कि प्रपोजन क्या है तो आप बोल सकते हो कि यहाँ पे प्रपोजन यानी कि रेशियोज के बारे में कुछ बात करने वाले होंगे। यस ऑब्वियसली, तो कि यहाँ पे हम direct proposal and inverse proportion क्या होता है उसके बारे में पढ़ने वाले। तो कि direct proportion क्या होता है वो देखते हैं पहले। तो direct proportion यानी कि हमें प्रपोजन यानी कि रेशियो यानी कि हमें कुछ दो चीज़ के बीच में कंपेयरिंग करना है। तो कि यहाँ पे आप देखो कि कोई एक चीज़, जैसे कि समझो कि मैंने यहाँ पे पेपर सीट्स ले ली है, पेपर सीट्स का यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ। तो अब मेरे पास यहाँ पे 25 पेपर सीट है, उसका वेट अगर मैं करता हूँ तो मेरे को क्या मिल रहा है, 100 ग्राम मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पे 25 पेपर सीट न लेते, अगर 50 पेपर सीट लेता हूँ तो मेरे को उसका वजन क्या मिलेगा, 100 से ज़्यादा मिलेगा या कम मिलेगा? आप क्या बोल सकते हो? ऑब्वियसली ज़्यादा ही मिलेगा। कितना मिलेगा? तो कि 200 मिलेगा। तो आप यहाँ पे बोल पाओगे कि यहाँ पे जो पेपर सीट अगर बढ़ रही है, यानी कि 25 से लेके मैं 50 कर रहा हूँ, 25 से लेके 50 कर रहा हूँ, तब यहाँ पे ये क्या हो रहा है, ये 100 की जगह पे क्या मिल रहा है मेरे को, 200 मिल रहा है, राइट। यानी कि अभी यहाँ पे आप देखो तो दोनों ही चीज़ जो है वो कैसी हो रही है, बढ़ रही है, राइट। यानी कि ये जो पेपर सीट है उसको हम एक्स ले लेते हैं और ये जो वेट है उसको हम वाई ले लेते हैं। तो यहाँ पे आप एक्स डिवाइड बाय वाई करते हैं, एक्स और वाई का रेशियो लेते हैं, यानी कि पेपर सीट और उसके वेट का रेशियो लेते हैं। तो यानी कि 25 डिवाइड बाय मैं क्या कर रहा हूँ, 100 कर रहा हूँ, तो मेरे को क्या आंसर मिलेगा, वन अपन फोर मिलेगा, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड। और अगर यहाँ पे मैं 50 डिवाइड बाय 100 करता हूँ और अगर यहाँ पे मैं दूसरा जो हमारा यहाँ पे दिया गया है 50 और 200, यानी कि 50 डिवाइड बाय 200 करता हूँ तो मेरे को यहाँ पे क्या आंसर मिलेगा, वन अपन फोर ही आंसर मिलेगा, फिफ्टी फोर ज़ा टू हंड्रेड। यानी आप देख पाओगे कि दोनों के ही रेशियो कैसे है, इक्वल आ रहा है, यानी कि वन अपन फोर आ रहा है। यस राइट, यही होगा यहाँ पे। क्यों? क्योंकि ये जो सब हमारी कंपैरिजन या फिर जो प्रोपोर्शन है वो क्या है, direct proportion में है। यानी कि आप एक सिंपल से यहाँ पे ऐसा बोल सकते हो कि direct proportion के कि direct proportion किसको बोलेंगे हम, तो कि दोनों ही क्वांटिटी एक साथ बढ़ेगी या तो फिर एक साथ घटेगी। जैसे कि मैं यहाँ पे 25 पेपर सीट की जगह पे अगर मैं फाइव पेपर सीट ले रहा हूँ तो ऑब्वियसली उसका यहाँ पे जो वेट है वो क्या होगा, कम ही होगा, राइट। यानी कि पेपर सीट का यहाँ पे जैसे वजन बढ़ रहा है तो उसका जो वेट है वो भी बढ़ रहा है। अगर पेपर सीट का वजन कम हो रहा है तो उसका जो भी नंबर ऑफ पेपर सीट होगा वो भी कम ही हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे यहाँ पे जैसे कि एक क्वांटिटी बढ़ रही है तो दूसरी क्वांटिटी भी उसके साथ बढ़ या तो फिर घट रही है, तो इसी को बोलते हैं हम direct proportion. और यहाँ पे x upon y equals to हम क्या ले लेंगे, k ले लेंगे। k जो है वो एक कांस्टेंट नंबर मिलेगा, यानी कि हर बार दोनों ही x और y को, दोनों ही x और y को जब हम डिवाइड करेंगे तो हमें एक सेम आंसर ही मिलने वाला है। तभी जाके हम बोल पाएंगे कि ये जो भी हमारी कंपेयरिंग है या फिर क्वांटिटीज है वो क्या है, direct proportion में है। जैसे कि यहाँ पे एक और एग्जांपल ले लेते हैं कि मेरे पास एक कार है, मैं कार की स्पीड 60 रखता हूँ, कंटिन्यूस 60 रखूँगा, राइट, 60 क्या किलोमीटर पर आवर स्पीड रखता हूँ। तो मेरे को जहाँ पहुँचना है, कोई एक जगह पे पहुँचना है, तो वो जगह पे पहुँचने में मेरे को समझो कि एक घंटा हो जाएगा, यानी कि 60 मिनट्स लगेंगे, राइट। कितनी स्पीड है, 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है, तो मेरे को 60 मिनट लगने वाले हैं। अगर समझो कि ये 60 की स्पीड में अगर 100 कर देता हूँ तो 100 की स्पीड से अगर मेरी गाड़ी जाती है तो क्या मेरे को 60 मिनट लगेगा वहाँ पे पहुँचने में? नहीं, ऑब्वियसली उसमें क्या होगा, टाइम कम ही होगा, राइट। तो आप बोल पाओगे कि यहाँ पे आपने बोला था कि एक क्वांटिटी जो है और दूसरी क्वांटिटी है, अगर एक क्वांटिटी को बढ़ा रहे हो तो दूसरी क्वांटिटी भी बढ़ेगी, राइट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, क्वांटिटी कम हो रही है, यानी कि आप बोल पाओगे कि ये जो प्रपोजन है वो direct proportion नहीं है। यानी कि आपको कभी भी कोई, कोई भी एग्जाम्पल दिया गया हो और आपको बोला जाता है कि क्या ये direct proportion में है, तो आपको पहचानना आ गया कि यहाँ पे कभी भी एक क्वांटिटी जब बढ़ेगी तो दूसरी क्वांटिटी भी बढ़ेगी ही बढ़ेगी, कम नहीं होगी। पर कम होगी कब, तो कि जो पहली वाली कम होगी तो दूसरी वाली भी कम होगी, यानी कि दोनों क्वांटिटी एक साथ बढ़ ग-, बढ़ेगी या फिर कम होगी। तो ऐसे ही जो प्रपोजन रहेगा वैसे सभी प्रपोजन को हम direct proportion कहेंगे। और direct proportion में आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि जो भी क्वांटिटीज है उसका अगर हम रेशियो निकालेंगे तो वो क्या होगा, हर एक के लिए इक्वल आएगा। तो ये था हमारा direct proportion. अभी दूसरा है inverse proportion, वो क्या होता है जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.